IPL के सितारों की शाम शुक्रवार 31 मार्च से सजने जा रही है। सोलहवें सीजन की इस शाम को रंगीन बनाने के लिए सभी टीमों ने अपनी योजना बनानी शुरू कर दी है। वहीं IPL का किंग बनने का सपना देख रही पंजाब किंग्स के सितारे इस बार गर्दिश में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। पंजाब की फ्रेंचाइजी ने IPL के इतिहास में सिर्फ दो बार ही प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई किया है। साल 2014 में इस टीम ने फाइनल में प्रवेश किया था, मगर खिताब जीतने में नाकामयाब साबित हुई। वहीं पिछले सीजन में पंजाब किंग्स पॉइंट्स टेबल पर छठे स्थान पर रही थी। खिताब की तलाश में इस फ्रेंचाइजी ने हर कोशिश कर ली है, जिसमें उन्होंने कप्तान दर कप्तान बदले हैं, टीम की जर्सी भी बदली है, यहां तक कि टीम का नाम भी बदला है, लेकिन किस्मत नहीं बदल सकी है। इस बार शिखर धवन इस टीम का नेतृत्व करेंगे। मिनी ऑक्शन में पंजाब ने इंग्लैंड के स्टार ऑलराउंडर sam curran को 18 करोड़ 50 लाख रुपए में खरीदा था। वह IPL में अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। इतना बड़ा दांव खेलने के बावजूद ये टीम संतुलित नजर नहीं आ रही है। पंजाब किंग्स के धाकड़ सलामी बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो चोट की वजह से पूरे IPL से बाहर हो गए हैं। वहीं इंग्लैंड के पावर हिटर बल्लेबाज लियम लिविंगस्टोन शुरू के कुछ मुकाबले मिस कर सकते हैं। हालांकि बेयरस्टो के रिप्लेसमेंट के तौर पर ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज मैथ्यू शॉर्ट को टीम में शामिल किया गया है, लेकिन इस टीम की बल्लेबाजी बाकी टीमों के मुकाबले काफी कमजोर पड़ रही है। यहाँ सबसे बड़ी दिक्कत शिखर को अपना सलामी जोड़ीदार चुनने में होगी। टीम कॉम्बिनेशन के हिसाब से प्लेइंग 11 में शिखर धवन के साथ प्रभ सिमरन सिंह पारी का आगाज करते हुए नजर आ सकते हैं। वहीं मिडिल ऑर्डर का किरदार निभाने की जिम्मेदारी भानुका राजपक्षे, लियम लिविंगस्टोन, शाहरुख खान, जितेश शर्मा के कंधों पर होगी। इसके अलावा sam curran फिनिशर की भूमिका में नजर आ सकते हैं। यहाँ चिंता का विषय ये है कि भानुका राजपक्षे को IPL खेलने का तजुर्बा नहीं है। वहीं प्रभ सिमरन सिंह, शाहरुख खान और जितेश शर्मा में टैलेंट की तो भरमार है, लेकिन ये दबाव में बिखर सकते हैं। हालांकि गेंदबाजी में पंजाब किंग्स के पास काफी मजबूती है, जिसमें तेज और स्पिन गेंदबाजों का जबरदस्त मिश्रण है। सबसे खास बात कुछ ऐसे विकेट टेकर्स गेंदबाज हैं जो पूरे सीजन में अपना जलवा बिखेर सकते हैं। इसमें कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह और sam curran के पास पेस अटैक की जिम्मेदारी होगी। वहीं स्पिन में राहुल चाहर का साथ हरप्रीत बरार और लियम लिविंगस्टोन देने वाले हैं। इसके अलावा ऋषि धवन भी गेंदबाजी कर लेते हैं, जिससे बॉलिंग अच्छी दिखाई दे रही है। वहीं विकल्प के रूप में जिम्बाब्वे के हरफन मौला खिलाड़ी सिकंदर रजा की मिस्ट्री गेंदबाजी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सिकंदर रजा को मिनी ऑक्शन में पंजाब किंग्स ने 50 लाख रुपए में खरीदा था। 2022 में खेले गए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में रजा ने काफी किफायती गेंदबाजी की थी और बल्ले से भी अपने जलवे बिखेरे थे, मगर पंजाब के टीम कॉम्बिनेशन के हिसाब से सिकंदर शायद सभी मैच नहीं खेलेंगे। अब इस टीम के कुछ एक्स फैक्टर्स पर नजर डालें तो इनमें सबसे बड़ा नाम कप्तान शिखर धवन का होगा। धवन के अलावा इस खेमे में Liam Livingstone, Sam Curran, Arshdeep Singh और कगिसो रबाडा ऐसे खिलाड़ी हैं जो पूरे सीजन में अपना प्रभुत्व दिखा सकते हैं। हालांकि इन पांच खिलाड़ियों के दम पर प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करना बिल्कुल भी आसान नहीं रहने वाला है। ऐसे में Punjab Kings की ताकत, कमजोरी, की प्लेयर्स और फॉर्म का आकलन किया जाए तो Shikhar Dhawan की अगुवाई वाली टीम पॉइंट्स टेबल पर आठवें या नौवें स्थान पर रह सकती है और इसकी सबसे बड़ी वजह है कमजोर बल्लेबाजी क्रम। दोस्तों, अगर आपको ये टीम प्रीव्यू पसंद आया हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर करें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।